हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आरके क्लासेस में। दोस्तों, अभी हम लोग वस्तुनिष्ठ previous year question को देखने वाले हैं। ये आपका एक सेट होगा, इसे आप ज़रूर लगाएं, क्योंकि जैसे जैसे दिन बीत रहे हैं वैसे वैसे एक अजीब सा प्रेशर दिमाग पर छाया रहता है कि आपको लगता है कि आप धीरे धीरे चीज़ें आप भूल रहे हैं और काफ़ी नज़दीक समय आने के बाद आपको लगता है कि आपको कुछ भी याद नहीं है। तो इस चीज़ से निजात पाने के लिए प्रैक्टिस सेट काफ़ी ज़रूरी है और इसमें हम लोग बिल्कुल भी एक्सप्लेनेशन नहीं करेंगे क्योंकि आपका समय और मेरा दोनों कीमती है। वीडियो को लंबा खींचना ऐसा कोई मकसद नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हमें टाइम को देखते हुए मैक्सिमम रिवीजन करना है। एक और बात, यदि आप इसे पसंद करेंगे तो ही इसको इसकी वीडियो आगे आएंगी सभी विषयों की, सभी टॉपिक्स पर, अन्यथा नहीं आएंगी, क्योंकि समय का यहाँ पर अभाव है, हमारे पास भी आपके पास भी। ठीक है, सोर्स ऑफ इनकम का यहाँ पे कोई भी मुद्दा नहीं है मेरे लिए स्पेशली। तो इस चीज़ को आगे अगर बढ़ाना है या अगर आगे बढ़ते रहे तो आपका सपोर्ट इसमें आवश्यक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अपना पहला सवाल है कि सूर्य तथा पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी कब होती है। ध्यान रखिए, हम सवाल को दो बार पढ़ेंगे, उसके बाद सीधा आंसर पर चलेंगे, क्योंकि ऑप्शन को अगर डिस्कस करेंगे या ऑप्शन को पढ़ेंगे तो ये समय आपका जाएगा। सूर्य एवं पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी जो होती है ये होता है तीन जनवरी को। ठीक है, तीन जनवरी को सूर्य एवं पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी होता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि सूर्य से पृथ्वी की अधिकतम दूरी कब होती है। तो न्यूनतम तो हम लोगों ने देखा तीन जनवरी को होता है, लेकिन यहाँ पूछ रहा है अधिकतम दूरी कब होती है, तो ये होता है चार जुलाई को। ठीक है, ध्यान रखना है, तीन जनवरी को न्यूनतम दूरी, चार जुलाई को अधिकतम दूरी। अब देखिए न्यूनतम दूरी को क्या कहते हैं और अधिकतम दूरी को क्या कहते हैं, ये आप ज़रूर कमेंट में बताएं। इसके अलावा आपने कितना सही किया उसको भी कमेंट में ज़रूर लिखें। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है पृथ्वी से सितारों की दूरी को किस इकाई में मापते हैं। तो पृथ्वी से सितारों की दूरी को प्रकाश वर्ष में मापा जाता है। ठीक है, पृथ्वी से सितारों की दूरी को प्रकाश वर्ष में मापते हैं। अगला सवाल, अधिकांश मौसमी घटनाएं डैश में संपन्न होती है। तो मौसमी घटनाएं जो संपन्न होती है हम सभी को पता होगा कि ये क्षोभ मंडल में होती है। ठीक है, क्षोभ मंडल में। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है वायुमंडल में उपस्थित कौन सी <coughs> गैस जो है ये पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करती है। वायुमंडल में कौन सा गैस ऐसा उपस्थित है जो कि पराबैंगनी किरण को अवशोषित करता है? तो इसका सही जवाब है ओजोन।
अगला सवाल, डोलड्रम पेटी की सामान्य स्थिति कहाँ होती है? अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखना है। तो डोलड्रम पेटी की जो सामान्य स्थिति होती है वो होती है भूमध्य रेखा के निकट। ध्यान रखिएगा, भूमध्य रेखा के निकट ही डोलड्रम होता है। अगला सवाल कहता है कि फेरेल का नियम किससे संबंधित है? कौन सा नियम? फेरेल का नियम। तो ध्यान रखिए, फेरेल का जो <clears throat> नियम है ये पवन की दिशा से संबंधित है। क्लियर है? नेक्स्ट है, टॉर्नेडो से क्या तात्पर्य है? टॉर्नेडो, देखिए टॉर्नेडो एक निम्न वायु दाब का क्षेत्र होता है। ऐसे क्वेश्चनों में अक्सर हम लोग कंफ्यूज कर जाते हैं, निम्न लगा, निम्न की जगह उच्च लगा देते हैं या उच्च की जगह निम्न लगा देते हैं। तो ऐसे क्वेश्चनों को विशेष आप स्टार मार्क करके रखें। टॉर्नेडो क्या है? <coughs> एक निम्न वायु दाब का क्षेत्र है। ऐसे प्रश्न ही दोस्तों आते हुए गलती होते हैं। अगला कहता है कि पक्षाभ शब्द से क्या तात्पर्य है? तो पक्षाभ, पक्षाभ क्या होता है? ये एक ऊंचा बादल है। अगला सवाल, समुद्र जल में कौन सा यौगिक सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? बहुत आसान सवाल है, तो ध्यान रखना है, समुद्र जल में सोडियम क्लोराइड सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि गल्फ स्ट्रीम क्या है? गल्फ स्ट्रीम क्या है? तो गल्फ स्ट्रीम अंध महासागर की एक गर्म जल धारा है। इसको याद कैसे रखेंगे? अंध महासागर की गर्म जलधारा। स्ट्रीम तो खुद गर्म होती है, तो ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? <clears throat> हिंद महासागर की गर्म धारा है, इनमें से कौन सी जो धारा है हिंद महासागर की गर्म धारा है? तो ये है अगुलहास धारा। अगुलहास धारा। हिंदुस्तान में अगर आप किसी अगले आदमी पर हंस देंगे तो वो क्या हो जाएगा? गर्मा जाएगा। ठीक है, आगे देख लेते हैं। अगला सवाल है कि लाल सागर एक डैश का उदाहरण है। लाल सागर किसका उदाहरण है? तो देखिए लाल सागर जो है भ्रंश संरचना का उदाहरण है, रेड सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, रूपांतरित चट्टानों की उत्पत्ति डैश चट्टानों से होती है। बहुत अच्छा सवाल, कई दफ़ा पूछा गया है, तो ध्यान रखिए जो रूपांतरित चट्टान होते हैं इनकी उत्पत्ति आग्नेय तथा तलछटी दोनों प्रकार के चट्टानों से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी चट्टान जैविक चट्टान है? अब देखिए जैविक चट्टान कौन सा है, तो आसान सवाल है, कोयला जो है ये एक जैविक चट्टान है। अगला सवाल देख लेते हैं, सोलहवां नंबर कहता है सिंधु गंगा मैदान में कौन सी मिट्टी सबसे अधिक पाई जाती है? बहुत ही आसान सवाल, सभी को पता होगा, जलोढ़ मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन सभी स्थानों को जिन पर एक तड़ित झांझा एक ही समय पर होता है उनको मिलाने वाली रेखाओं को क्या कहा जाता है? अच्छा सवाल है, कंफ्यूजन हो सकता है, तो ध्यान रखिएगा। ऐसे सभी रेखा जिसको मिलाने वाली, तड़ित झांझा को मिलाने वाली रेखा को आइसोब्रोंट कहते हैं, आइसोब्रोंट।
अगला सवाल, ये जो आइसोबाथ रेखा होती है इसका उपयोग किसको दर्शाने के लिए किया जाता है? आइसोबाथ, तो ये होता है गहराई को। आइसोब्रॉन्ट में हम लोगों ने पढ़ा था तड़ित झांझा, आइसोब्रॉन्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है <clears throat> कि विली विली क्या है। देखिए विली विली जो है ये ऑस्ट्रेलिया के निकट विकसित उष्ण कटिबंधीय चक्रवात है। इस चीज़ को हमें ध्यान में रखना है। विली विली क्या है? तो ऑस्ट्रेलिया के निकट विकसित उष्ण कटिबंधीय चक्रवात। अगला सवाल बहुत आसान सवाल, देख के ही लग रहा है कि रिएक्टर मापक से किसका मापन किया जाता है, सभी को पता है, ये हम लोग करते हैं भूकंप का। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है अधिकतर भारतीयों का संबंध डैश समूह से। अच्छा सवाल है, देखिए क्या कहता है, भारतीयों का जो अधिकतर संबंध है ये किस समूह से है? तो ये कॉकेसाइड समूह से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमेरिका के निवासी रेड इंडियन लोगों को किस नाम से जाना जाता है? तो अमेरिका के जो निवासी हैं रेड इंडियन को हम लोग क्या कहते हैं? <clears throat> इन्हें कहा जाता <clears throat> इन्हें कहा जाता है अमेरिंद। अमेरिंद बुशमैन देखिए कालाहारी में पाए जाते हैं। कहता है कि चावल जो है ये किस क्षेत्र की सबसे महत्वपूर्ण फसल है? तो चावल जो है ये मानसूनी क्षेत्र का सबसे महत्वपूर्ण फसल है, चावल। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा क्षेत्र जो है रसदार फलों नींबू प्रजाति के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन में देख लीजिए क्या क्या है। खैर इसका सही जवाब है भूमध्य सागरीय। अगला सवाल है कि कौन सा क्षेत्र मुलायम लकड़ी के वनों के लिए महत्वपूर्ण है? मुलायम लकड़ी के लिए जो महत्वपूर्ण क्षेत्र है ये शीत शीतोष्ण प्रदेश, शीत शीतोष्ण प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? मूंगफली का जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है वो है चीन। तंबाकू की बात करें, तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो तंबाकू का भी चीन ही है। अगला सवाल, लंबे रेशे वाली कपास का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो लंबे रेशे वाली कपास का सबसे ज़्यादा उत्पादन यूएसए अमेरिका में होता है। अगला सवाल, भारत संसार में डैश का सबसे बड़ा उत्पादक है। तो ध्यान रखिए ये है मक्खन एवं घी का, दूध उत्पाद का। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसार में मछली का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो संसार में मछली का सबसे बड़ा बड़ा उत्पादक देश जो है चीन। चीन मछली, तंबाकू ये सब में सबसे ज़्यादा उत्पादित करता है विश्व में। कहता है संसार में गंधक का सबसे बड़ा उत्पादक डैश है, गंधक, तो ये है यूएसए, गंधक यूएसए। नेक्स्ट क्वेश्चन कि सीमेंट का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है संसार में? तो सीमेंट में भी यूएसए ही है। अगला सवाल, रेल इंजनों का सर्वाधिक निर्माण कहाँ होता है? रेल इंजन का सबसे ज़्यादा निर्माण ये यूएसए में होता है। अगला सवाल, किस देश को संसार का चीनी का कटोरा कहते हैं? चीनी का कटोरा, शुगर बॉल, तो ये है क्यूबा। अगला सवाल, प्रसिद्ध करीबा बांध किस नदी पर है? अच्छा सवाल है, देखिए करीबा बांध किस नदी पर है? तो ध्यान रखिए करीबा बांध जो है ये जाम्बेजी नदी पर है, जाम्बेजी रिवर।
नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत का मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु क्या है? आसान सवाल है, 8.4। और उत्तर का भी पूछा है तो ये सैंतीस डिग्री छः मिनट। नेक्स्ट कहता है मन्नार की खाड़ी कहाँ स्थित है? देखिए मन्नार की जो मन्नार की जो खाड़ी है ये तमिलनाडु के पूर्व में स्थित है, ध्यान रखिएगा तमिलनाडु के पश्चिम, तमिलनाडु के पूर्व, इस तरह से भी दे सकता है। अगला सवाल कि भारत की सर्वोच्च चोटी के टू किस श्रेणी में स्थित है? तो ये जो है के टू है काराकोरम श्रेणी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीपों के किस भाग को मिनिकॉय द्वीप समूह कहा जाता है? मिनिकॉय द्वीप समूह जो कहा जाता है ये दक्षिणी भाग को कहा जाता है। नेक्स्ट है कि तिस्ता किस मुख्य नदी तंत्र की सहायक नदी है? तो तिस्ता जो है ये ब्रह्मपुत्र की प्रमुख जो है सहायक नदी है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि सतपुड़ा तथा विंध्याचल के मध्य कौन सी नदी बहती है? अच्छा सवाल, आसान सवाल, ये बहती है नर्मदा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि ग्रीष्मकालीन मानसून किस क्षेत्र में सर्वप्रथम पहुंचता है? अच्छा सवाल है। तो देखिए ग्रीष्मकालीन मानसून जो है सबसे पहले कहाँ पहुंच रहा है? पश्चिमी घाट में पहुंच रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि कौन सी मिट्टी गीली होने पर फैलती है तथा शुष्क होने पर उसमें दरारें पड़ जाती है? तो ये जो मिट्टी है ये है काली मिट्टी, इसलिए इसे जो है स्वतः जुताई वाली मिट्टी भी कहते हैं। अगला सवाल कि कौन सी मिट्टी की अधिक जलधारण क्षमता के कारण सिंचाई आवश्यकता कम होती है? तो ये मिट्टी भी जो है ये काली मिट्टी है, इसलिए इसका नाम स्वतः जुताई वाला मिट्टी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रूट नॉट किस फसल की बीमारी है? अच्छा सवाल है, रूट नॉट, तो ध्यान रखना है रूट नॉट जो है ये टमाटर की बीमारी है, रूट नॉट टमाटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, गन्ने की फसल किस बीमारी से अधिक ग्रस्त होते हैं? तो गन्ना का जो फसल है इसमें रेड रॉट नामक रोग हो जाता है जिससे ये खराब हो जाते हैं। अगला सवाल, ब्लैक आर्म किस फसल को हानि पहुंचाने वाली बीमारी है? बहुत अच्छा सवाल है, ध्यान रखिए इस तरह के सवाल काफ़ी कंफ्यूज कर सकते हैं। तो ब्लैक आर्म जो है ये कपास को नुकसान पहुंचाता है। अगला सवाल है, खैरा नामक बीमारी जस्ते की कमी से होती है। कहता है कौन सी फसल इस बीमारी से अधिक प्रभावित होता है? तो ये प्रभावित होता है चावल, ठीक है। नेक्स्ट, स्मट नामक बीमारी किस फसल को सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है? स्मट, तो देखिए स्मट को प्रभावित करने वाला है बाजरा। स्मट को कौन प्रभावित करता है? बाजरा। तो ये था हमारा 50 क्वेश्चन। देखिए थोड़ा तेज़ी में इसको वीडियो बनाया गया है, आप इसमें अपना सुझाव जरूर दें कि किस तरह से इस वीडियो को या इस टेस्ट को बनाया जाए ताकि उसमें कुछ सुधार हो सके। तो उम्मीद है कि इसमें से अधिकतर क्वेश्चन आपका रिवाइज हो गया होगा। अपना कमेंट जो मार्क्स है वो उसको आप ज़रूर लिखिए। जल्दी मिलेंगे अगले लेक्चर में। बाकी इस टेस्ट का जो पीडीएफ है आपको telegram पर मिल जाएगा। जय हिंद, जय भारत।